हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Rahul Jain insurance group. So friends, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Mobile एप्लीकेशन से घर बैठे किस तरीके से Two Wheeler, 4Wheeler या फिर अदर Motor Insurance प्रोडक्ट को सेल करके अपनी इनकम को जनरेट कर सकते हैं। बहुत सारे लोग अपने घर पर बैठकर भी अपनी इनकम को जनरेट कर रहे हैं Motor Insurance, health insurance को सेल करके। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से Mobile एप्लीकेशन से घर बैठ के ही आप अपनी Motor Insurance पॉलिसी सेल करके यहाँ पर इनकम जनरेट कर सकते हैं। सो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा जिससे कि आपको complete step by step process पता लग जाए कि आप Two Wheeler, 4Wheeler या फिर अदर प्रोडक्ट्स को सेल करके कैसे इनकम जनरेट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। बट आपको मैं बता देता हूं, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने ऑलरेडी हमारे साथ रजिस्ट्रेशन करा लिया है। तो अगर आपने अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया है सो आप डायरेक्टली यहाँ पर अपने पोर्टल पे ऑन कर सकते हैं। प्ले स्टोर पर जाकर insurance देखो या फिर I D H by insurance देखो एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। या फिर जिन लोगों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो वो डिस्क्रिप्शन में जाकर मेरी टीम से बात कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली अपना फॉर्म फिल कर कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट शेयर कर सकते हैं जिससे कि उनका पोर्टल जनरेट हो सके। सो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर डायरेक्टली आप अपना रजिस्ट्रेशन करा लीजिए एंड then उसके बाद अपना insurance business शुरू कर सकते हैं। सो चलिए शुरू करते हैं किस तरीके से आप अपना insurance business शुरू कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप यहाँ पर प्ले स्टोर पर अपना insurance देखो एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, सो यहाँ पर इंस्टॉल करने के बाद आपको होम स्क्रीन के ऊपर आपको अपना Mobile नंबर एंटर करना है जो कि आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पर दिया था। अगर आपने ऑलरेडी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो आप अपना insurance देखो एज जो अपना एप्लीकेशन है वहाँ पर आप अपना Mobile नंबर डालेंगे, वहाँ पर आपको ओटीपी रिसीव होगा। ओटीपी डालने के बाद आपको कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखेगी जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। सो यहाँ पर आपको सबसे नीचे सेंटर में एक प्लस का ऑप्शन मिलेगा, एक यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्लस का जिसके अंदर आप मल्टीपल प्रोडक्ट्स का insurance कर सकते हैं। सो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से insurance की पॉलिसीज लॉग इन कर सकते हैं। सो यहाँ पर मैं आपको कार insurance का डेमो करके दिखाऊंगा कि आप किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप कस्टमर की डिटेल डाल के उनका कोटेशन निकाल सकते हो, उनकी डिटेल्स चेक कर सकते हो और साथ में उनका पेमेंट लिंक जनरेट करके उनसे पेमेंट करा सकते हो। सो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। सो इस डेमो को आप बड़े ध्यान से समझिएगा जिससे कि आप भी अपने बिजनेस को डेवलप कर सकते हैं। सो, मैं जैसे कि कार वाले ऑप्शन पर जाता हूँ। सो कार वाले ऑप्शन पर जाने के बाद आपको यहाँ पर कस्टमर का रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, गाड़ी का नंबर डालना होगा। अगर इन केस आपके पास गाड़ी का नंबर नहीं है सो यहाँ पर आपको सेकंड ऑप्शन पर जाना है जहाँ पर आप देखेंगे don't don't know your car number. आपके पास अगर गाड़ी नंबर नहीं है तो आप इस वाले ऑप्शन पर भी क्लिक कर सकते हैं। बाकी फिलहाल के लिए मैं आपको भी एक डेमो करके दिखा रहा हूँ। तो मैं एक गाड़ी नंबर यहाँ पर मैंशन कर देता हूँ।
जो कि आपको समझने के लिए ईजी रहेगा। अब जैसे ही मैं गेट योर कोटेशन पर क्लिक करता हूँ, सो आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर यहाँ पर दिख जाएगा कि ये गाड़ी कब की रजिस्ट्रेशन है, कौन सा मॉडल इसके अंदर ये सब दिख रहा है। अगर मान लीजिए कोई चेंजेस है तो यहाँ पर आप चेंजेस कर सकते हैं। अगर ये इन्फॉर्मेशन ठीक है तो आप यहाँ पर येस एंड प्रोसीड कर सकते हैं। इसके बाद आपसे पूछेगा कि इसका फ्यूल टाइप क्या है, ये पेट्रोल है, एलपीजी है, सीएनजी है, जो भी इसका फ्यूल टाइप होगा वो आप यहाँ पर मैंशन कर दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने डेमो के लिए यहाँ पर पेट्रोल डाल दिया है। इसके बाद आपको ऑप्शन चूज करना है वेरिएंट का कि वेरिएंट कौन सा है। जैसे कि आपने सुना होगा कि टॉप मॉडल है, बेस मॉडल है, तो इस तरीके से यहाँ पर L X I, V X I जो भी है वो आपको आरसी से मिल जाएगा। कस्टमर अगर आपको आरसी प्रोवाइड कर रहा है सो आप उनकी आरसी को देखकर यहाँ पर डिटेल्स चेक कर सकते हो। बट मेक श्योर यहाँ पर आपको दो चीज़ें चेक करनी है, साथ के साथ आपको एक तो वेरिएंट चेक करना है, प्लस आप एक विद इन ब्रैकेट आपको यहाँ पर सीसी लिखा मिल रहा है, मतलब कि क्यूबिक कैपेसिटी, आपकी गाड़ी का कैपेसिटी कितना है, इंजन का सीसी कितना है, जिसे हम normally day to day life में बोलते हैं। तो यहाँ पर दोनों चीज़ों को वेरीफाई करना है कि उसका सीसी इंजन कितना है और उसका जो वेरिएंट है वो कौन सा है। सो आरसी के अंदर आपको दोनों चीज़ें मिल जाएंगी। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पर वी एक्स आई 1.2 ले लेता हूँ एंड देन इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है प्रीवियस ईयर पॉलिसी डिटेल्स। अगर आपके पास पुरानी पॉलिसी है जो कि ऑलरेडी कंटिन्यू है, जो कि पॉलिसी ख़त्म नहीं हुई है, वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर डालनी है। सो, आपने यहाँ पर ऑप्शन चूज़ किया फर्स्ट वाला नॉट येट एक्सपायर्ड, या फिर आपने अगर ऑप्शन चूज़ किया expired after twenty nine October twenty one, right. So जो भी ऑप्शंस यहाँ पर आपको दिख रहे हैं उसके अकॉर्डिंगली, प्रीवियस पॉलिसी के अकॉर्डिंगली आपको वो ऑप्शंस यहाँ पर चूज़ कर लेने हैं। तो मैं यहाँ पर करता हूँ नॉट येट एक्सपायर्ड, अभी एक्सपायर्ड नहीं हुई है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा कि प्रीवियस ईयर पॉलिसी कौन सी कंपनी से है। सो लेट्स से मैं यहाँ पर डाल देता हूँ United India, right. So previous insurer आपको यहाँ पर पता लग जाएगा एंड देन एक्सपायरी डेट क्या है, पॉलिसी की एक्सपायरी डेट क्या है, मैं मान के चलता हूँ यहाँ पर ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी 2022 यहाँ पर एक्सपायरी है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा have you made any claim in previous policy, क्या कस्टमर ने पॉलिसी में क्लेम लिया है, नहीं लिया करंट पॉलिसी के अंदर। अगर येस है तो आपने येस के क्लिक करना है, अगर नो है तो आपको यहाँ पर नीचे जो एनसीबी है, एनसीबी को यहाँ पर मेंशन करना है। अब ये एनसीबी क्या होता है वो उसके लिए आप यहाँ पर मेरे आई बटन पर जाकर एनसीबी की वीडियो देख सकते हो कि एनसीबी होता क्या है, कैसे एनसीबी की कैलकुलेशन की जाती है, वो सारी चीज़ें आपको आई बटन पर जाकर वीडियो मिल जाने वाली है। अदरवाइज मैं आपको बता देता हूँ कि नो क्लेम बोनस, मान लीजिए आपकी प्रीवियस पॉलिसी के अंदर जो आपका डिस्काउंट का रेशो है वो 25% है, अगर आपका 25% एनसीबी है सो इस पर हम यहाँ पर एनसीबी 35% ले लेंगे, मतलब कि सिस्टम बाय डिफॉल्ट आपका न्यू एनसीबी को पिक कर लेगा, राइट। यहाँ पर एक ऑप्शन और है, अगर आप यहाँ पर चेक करें सो यहाँ पर आपको मिलेगा यूज्ड कार ओनरशिप ट्रांसफर। अगर मान लीजिए आपका ओनरशिप ट्रांसफर हुआ है आपके लास्ट ईयर पॉलिसी से और अब जो आप पॉलिसी करा रहे हैं उसके बीच में, मतलब पिछले 12 महीनों के बीच में अगर आपका ओनरशिप ट्रांसफ़र हुआ है तो आपको ये वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, अदरवाइज आप इसको स्किप कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पर कंटिन्यू कर रहा हूँ एंड देन कंटिन्यू करने के बाद आपको कुछ इन्फॉर्मेशन डालनी है, जैसे कि रजिस्ट्रेशन डेट। अब रजिस्ट्रेशन डेट क्या है आपकी गाड़ी का, तो यहाँ पर आपको आरसी देखनी है। आपको कस्टमर से जो आरसी आपने रिसीव करी है वो आरसी देखने के बाद आपको यहाँ पर डिटेल्स मेंशन करनी है। इसके बाद मैन्युफैक्चरिंग मंथ, मैन्युफैक्चरिंग मंथ के अंदर यहाँ पर आपने मेंशन कर देना है कि मैन्युफैक्चरिंग मंथ कौन सा है। लेट से यहाँ पर मैं मेंशन कर देता हूँ सितंबर 2013 एंड देन कंफर्म डिटेल्स। आप जैसे ही इस इंफॉर्मेशन को, इस डिटेल्स को कंफर्म करते हैं, सो आपको यहाँ पर मल्टीपल कंपनीज के कोटेशंस मिल जाती हैं, मल्टीपल कंपनीज की यहाँ पर डिटेल्स मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको तीन चीज़ें ऑप्शन मिलेगा पॉलिसी टाइप के अंदर। सबसे पहले comprehensive policy, third party policy, और अगर आपकी नई गाड़ी होती है तो यहाँ पर आपको बंडल पॉलिसी या फिर स्टैंड अलोन पॉलिसी का भी ऑप्शन मिल जाता है। सो यहाँ पर अभी फिलहाल गाड़ी 2013 की है, तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिख रहे हैं, comprehensive and third party. Comprehensive policy क्या होती है, जिसके अंदर आपका भी लॉस कवर होता है आपकी गाड़ी का, और आपकी गाड़ी से दूसरी टक, दूसरी गाड़ी को टक्कर लग जाती है, सो उसका भी डैमेज कवर होता है, मतलब कि थर्ड पार्टी भी कवर होता है। इसके लिए मैंने वीडियो बनाए, आप डिस्क्रिप्शन में जाके कॉम्प्रिहेंसिव की या थर्ड पार्टी की वीडियो भी देख सकते हैं। सो, यहाँ पर थर्ड पार्टी का अगर आप कोटेशन चाहते हो तो जस्ट इस पर क्लिक कर देंगे। सो, आपको थर्ड पार्टी के जितने भी कोटेशंस हैं, जितनी भी कंपनीज यहाँ पर आपको प्रोवाइड कर रही है, सो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती है। अभी हम बात कर रहे हैं कॉम्प्रिहेंसिव की, तो कॉम्प्रिहेंसिव के अंदर आपको बहुत सारी डिटेल्स मिल जाती हैं कि कौन कौन से एड ऑन कवर कस्टमर लेना चाहता है अपनी पॉलिसी के साथ। सबसे पहले आप देख पा रहे देख पा रहे होंगे कि पर्सनल एक्सीडेंटल कवर जो है वो पंद्रह लाख का है, तो ये आपको लेना मैंडेटरी है आज की डेट में गवर्नमेंट के नॉर्म्स के अकॉर्डिंगली। तो गवर्नमेंट कहती है कि आपको अगर in case of accidental mishappening हो जाती है ओनर के साथ जो कि गाड़ी ड्राइव कर रहा है, तो गाड़ी ड्राइव करते अगर उसकी मिसहैपनिंग होती है तो उसके नॉमिनी को पंद्रह लाख रुपए का एक कंपनसेशन अमाउंट यहाँ पर मिल जाता है। सो इसलिए गवर्नमेंट ने बोला इसको लेना मैंडेटरी है। इसके बाद बात करेंगे, यहाँ पर आप सबसे नीचे ऑप्शंस देख रहे होंगे चेंज आईडीवी का। तो यहाँ पर आप अपनी गाड़ी की आईडीवी को चेंज कर सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं अकॉर्डिंगली प्रीवियस पॉलिसी को देख के। बट नॉर्मली अगर हम बात करें कि प्रीवियस पॉलिसी से आपका करंट ईयर पॉलिसी में टेन परसेंट का डेप्रिसिएशन होता है, टेन परसेंट वैल्यू कम करके हमें यहाँ पर डालनी होती है। इसके बाद सेकंड ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा मोर कवरेज का। मोर कवरेजेस के अंदर यहाँ पर आप अपने एक्स्ट्रा जो भी कवरेजेस हैं वो सब डाल सकते हैं, जैसे कि zero depreciation, road side assistance, driver cover. So इस सबके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई है, अगर आप इन डिटेल इस वीडियो को डिटेल में देखना चाहते हैं सो आप मेरी डिटेल्स, आप मेरे प्लेलिस्ट को देख सकते हैं, जिसके अंदर आपको Motor Insurance की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि किस तरीके से आप ये सारी पॉलिसीज का बेनिफिट ले सकते हैं।
बात करेंगे यहाँ पर जीरो डेप्रिसिएशन की। सो जीरो डेप्रिसिएशन कवर भी यहाँ पर इस पॉलिसी के अंदर आप ऐड कर सकते हैं। देखिए बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो कि नॉर्मली पाँच साल के बाद आपको जीरो डेप्रिसिएशन प्रोवाइड नहीं करती है, बट अगर इन केस आपका कोई क्लेम नहीं है, आप बिना क्लेम के अपनी पॉलिसी को कंटिन्यू कर रहे हो, तो आपको सात साल तक या दस साल तक नॉर्मली कुछ कुछ कंपनीज के अंदर यहाँ पर आपको कवरेज मिल जाता है जीरो डेप्रिसिएशन का। सो जैसा कि आप देख रहे हैं कि सबसे ऊपर मैंने जैसे जीरो डेप पे क्लिक किया, सो रॉयल सुंदरम आपको जीरो डेप्रिसिएशन प्रोवाइड कर रहा है। इसके अलावा आपको कोई भी कंपनी यहाँ पर जीरो डेप्रिसिएशन प्रोवाइड नहीं कर रही है, राइट। सो मान के चलते हैं यहाँ पर कस्टमर को हमने यहाँ पर कुछ स्क्रीनशॉट्स भेजे कि सर ये वाले प्लान्स अपने पास आ रहे हैं, ठीक है। सो कस्टमर को आप यहाँ पर अपने प्लान्स के डिटेल्स शेयर कर सकते हैं। इसके बाद आपने क्या करना है, अब मान लीजिए कस्टमर को आपने स्क्रीनशॉट शेयर करके भेजा कि सर ये ये प्लान्स अपने पास आ रहे हैं, इसका फाइनल प्रीमियम ये है, इसके अंदर ये ये कवरेजेस आपको मिल रहे हैं, ठीक है। सो जो जो कवरेजेस आप यहाँ पर ऐड कर रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए आपने रोड साइड असिस्टेंस कर दिया, की रिप्लेसमेंट कंज्यूमेबल कर दिया एंड देन अप्लाई करा। तो अप्लाई करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर कुछ प्लान्स आपको यहाँ पर सारे कवरेजेस के साथ मिल जाएंगे और कुछ प्लान जो है वो विदाउट कवरेजेस आपको मिलते हैं। सो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, सो इसमें से मान लीजिए कस्टमर बोलता है कि भाई मेरे को भारती एक्सा का पेमेंट लिंक बनाकर दे दीजिए, मेरे को इसका फाइनल कर दीजिए, मेरे को इसकी डिटेल शेयर कर दीजिए जिससे कि मैं पेमेंट कर सकूं और मेरी पॉलिसी जनरेट हो जाए, राइट। सो यहाँ तक आपको अगर क्लियर है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मैंने आपको काफ़ी डिटेल में बताने की कोशिश करी। अदरवाइज आप मेरी प्लेलिस्ट को फॉलो करके आप कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं Motor Insurance के लिए, राइट। सो यहाँ पर कस्टमर को आपने भारती एक्सा का पेमेंट लिंक प्रोवाइड करना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर वापस पेमेंट लिंक पर क्लिक करते हैं, बाय नाउ ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको कस्टमर की डिटेल फिल करनी है step by step, right. So यहाँ पर आपने कस्टमर की डिटेल फिल कर देनी है। मैं यहाँ पर डेमो के लिए कुछ भी डिटेल्स यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ, आप जैसा कि देख पा रहे हैं। सो यहाँ पर मैं अपना नंबर डाल देता हूँ। समटाइम यहाँ पर आपको क्या होता है, आपको यहाँ पर मेल सॉरी Mobile पर ओटीपी आता है एंड देन उसका पेमेंट लिंक जनरेट होता है, राइट। सो यहाँ पर कस्टमर का डेट ऑफ बर्थ आपने उनसे कंफर्म करके डाल देना है, ओनर का date of birth, and then वो मेल है फीमेल है वो आपने मेंशन करना है, इनका मैरिटल स्टेटस क्या है, मैरिड है सिंगल है। इसके बाद आपने इनका एड्रेस यहाँ पर मेंशन कर देना है, यहाँ पर आपने पिन कोड मेंशन कर देना है। यहाँ पर मैं डेमो के लिए कुछ भी ले लेता हूँ। ओके, सो यहाँ का यहाँ पर अगर आपका कम्युनिकेशन डिफरेंट है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं कम्युनिकेशन एड्रेस के लिए। सो यहाँ पर कम्युनिकेशन एड्रेस यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हैं। अगर आरसी के अंदर और पॉलिसी के अंदर दोनों में सेम है एड्रेस तो यहाँ पर आप इसको स्किप कर सकते हैं एंड देन कंटिन्यू कर सकते हो नॉमिनी डिटेल्स के लिए। आपको कस्टमर के नॉमिनी की डिटेल्स यहाँ पर मेंशन करनी है, उनकी एज यहाँ पर आपको मेंशन करनी है और उनका रिलेशन आपको मेंशन करना है। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए आ, कुछ भी डिटेल्स डाल देता हूँ जिससे कि आपको अंडरस्टैंड हो सके, आपको पता लग जाए कि क्या क्या डिटेल्स हमें चाहिए होती हैं। कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं, आपको यहाँ पर कार की डिटेल डालनी है, प्रीवियस पॉलिसी की डिटेल आपको डालनी है, गाड़ी का नंबर यहाँ पर आपको मेंशन करना है।
इसके बाद इंजन नंबर यहाँ पर मेंशन करना है जो कि आपको आरसी से मिल जाता है। चेसिस नंबर आपको मेंशन करना है जो कि आपको अगेन आरसी के ऊपर से मिल जाएगा। अगर आपकी गाड़ी जो क्लाइंट है उनकी गाड़ी अगर लोन पर है तो आप यहाँ पर येस करके उस कंपनी का नाम डाल सकते हैं जिस कंपनी से उनका लोन चल रहा है, राइट। सो यहाँ पर भी आपको एक ऑप्शन है जो कि जिसको आपने कई बार मार्केट में सुना होगा कि आपकी गाड़ी में एचपी चढ़ी हुई है, नहीं चढ़ी हुई, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर डाल सकते हैं। अगर लोन नहीं है या लोन ख़त्म हो चुका है तो आप नो पर जाकर कंटिन्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आपको अपने कस्टमर के डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड करने हैं। आपके फ़ोन से भी ये फ़ोन अपलोड हो सकते हैं या फिर आपका कैमरा भी यहाँ से डायरेक्टली ओपन हो सकता है। सो एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पर अभी एक कोई भी आरसी या कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने की ट्राई करता हूँ। सो आई थिंक यहाँ पर कोई भी इमेज अभी मेरे को नहीं मिल रही है, बट फिलहाल मैं अब यहाँ पर अपनी स्क्रीन जो भी मेरे पास अभी अवेलेबल है मैं यहाँ पर फ़ोटो खींच के यहाँ पर अपलोड कर देता हूँ। सो, जैसे मैंने यहाँ पर फ़ोटो खींचा और देन उसके बाद मैं इसको प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर एक तरीके से आपका डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड हो जाता है। अब आप देखेंगे जहाँ जहाँ पर स्टार लगा हुआ है वो फील्ड मैंडेटरी है, वो फ़ोटो आपको डालना ज़रूरी है, राइट। सो मैंने यहाँ पर अपने एक ब्लैंक स्क्रीन को यहाँ पर फ़ोटो के रूप में खींचा और यहाँ पर आपकी आरसी और पॉलिसी यहाँ पर आपकी अपलोड हो जाती है। And then continue to payment, अगर आप कंटिन्यू टू पेमेंट पर करते हैं तो यहाँ पर आपका पेमेंट लिंक जनरेट होता हो जाता है जिस तरीके से जो जो डिटेल्स आपने यहाँ पर फिल करी हैं, राइट। अगर यहाँ पर कस्टमर आपके साथ अवेलेबल है, कस्टमर आपके पास बैठा हुआ है, सो आपने आई डिक्लेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको कंफर्म एंड पे पर क्लिक करके आपको पेमेंट करा लेनी है। अगर मान लीजिए कस्टमर अवेलेबल नहीं है तो इसके साइड में आपको एक बटन दिख रहा है, शेयर बटन, तो आप इस वाले ऑप्शन को क्लिक करके अपने लिंक को शेयर कर सकते हैं अपने क्लाइंट के साथ, मेल के ऊपर, व्हाट्सअप के ऊपर या फिर अदर भी अदर ऑप्शंस को यूज़ करके, राइट। सो यहाँ पर मैं अभी आपको करके दिखा देता हूँ कि अगर मान लीजिए मैं पेमेंट कराना चाहता हूँ क्लाइंट से, सो यहाँ पर आई डिक्लेयर पर क्लिक करके कंफर्म एंड पे पे क्लिक करूँगा और कंफर्म एंड पे पे क्लिक करने के बाद आप डायरेक्टली पेमेंट गेटवे पे चले जाएंगे और वहाँ से अपनी पेमेंट करेंगे तो आपकी पॉलिसी डायरेक्टली यहाँ से जनरेट हो जाती है। सो, जैसे ही आप मैं यहाँ पर पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, सो यहाँ पर आपका पेमेंट गेटवे ओपन हो जाता है और पेमेंट गेटवे ओपन होने के बाद अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड जैसे भी आप पेमेंट करना चाहते हैं उस मोड से आप अपनी पेमेंट को प्रोसेस कर सकते हैं। सो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर आप credit card, debit card, other debit card, internet banking, wallet, EMI, QR code, UPI, G GPay और अदर भी जितने भी मोड्स हैं उन सारे मोड्स को यूज़ करके आप अपनी पेमेंट को प्रोसेस कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये तरीका है जिससे कि आप अपनी पॉलिसी को जनरेट कर सकते हैं Mobile से, अपनी पॉलिसीज़ को सेल करके अपनी इनकम को जनरेट कर सकते हैं। इसमें कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझने की बात है कि आपको कितना कमीशन मिलता है, कितना बेनिफिट मिलता है। सो फ्रेंड्स, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस वीडियो के बाद आप मेरा Motor Insurance का जो प्लेलिस्ट है उसको कंप्लीट देख लीजिए, जिससे आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में पता लग जाए कि किस तरीके से आप अपनी इनकम को जनरेट कर सकते हैं, कौन-कौन से एड ऑन कवर्स होते हैं, आईडीवी क्या होता है, एनसीबी क्या होता है, कैसे उसकी कैलकुलेशन की जाती है, साथ में अपने कस्टमर को सर्च करने के लिए पॉलिसीज कैसे सेल कर सकते हो, वो सारे बेनिफिट्स आपको मेरे प्लेलिस्ट से मिल जाएगा। अगर आप अगले पाँच से सात दिन का टाइम इसमें देते हो, अगले दस से पंद्रह मिनट का डेली टाइम देते हो, सो आप अपना Motor Insurance का बिजनेस इमीडिएट बेसिस से Mobile बैठ Mobile से स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप किसी भी स्टेट में, किसी भी सिटी के अंदर अवेलेबल हैं, तो आप पैन इंडिया में किसी भी क्लाइंट की पॉलिसीज अपने Mobile से कर सकते हो और अपने इनकम को जनरेट करके life time passive income generate कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, देर किस बात की, आप शुरू कीजिए। आपको अगर कोई भी चैलेंज आता है, कोई भी प्रॉब्लम आती है, सो मैं और मेरी टीम आपके साथ खड़ी है और हम आपको time to time day basis पे आपको सपोर्ट कर रहे हैं। आपको in terms of quotation, in terms of anything हम आपको यहाँ पर सपोर्ट करते रहते हैं। अगर आपका कोई भी क्लेम आता है तो आपके पास एक डेडिकेटेड क्लेम टीम भी हमारी कंपनी की तरफ से अवेलेबल है। सो आप वहाँ पर अपना क्लेम इंटीमेट करके अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हो या अपने क्लाइंट को बेटर सर्विस प्रोवाइड कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो जल्दी जाइए, लिंक पर, डिस्क्रिप्शन लिंक पर आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा लिंक मिल जाएगा, आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। या आपकी अगर कोई क्वेरी है तो नीचे आपको मेरी टीम का नंबर मिल जाएगा, आप बात कर सकते हो, उनको व्हाट्सअप कर सकते हो, आप अपनी क्वेरी को सॉर्ट आउट करके अपने बिजनेस को इमीडिएट बेसिस पे स्टार्ट कर सकते हो। इसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, केवाईसी डॉक्यूमेंट, उसकी डिटेल भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप डायरेक्टली अगर मेरी टीम को व्हाट्सअप के थ्रू भी डिटेल शेयर करना चाहते हो या मेरे को मेल के थ्रू अपने डॉक्यूमेंट शेयर करना चाहते हो, सो यार मोस्ट वेलकम, आप ये सारी चीज़ें भी कर सकते हो। बट मैं आपको बोलूँगा कि सर आज की डेट में कोविड में बहुत सारे लोगों की जॉब चली गई, बहुत सारे लोगों का बिजनेस में लॉस हुआ, लेकिन आज भी एक ऐसा बिजनेस है जो कि अपॉर्चुनिटी लेकर आ रहा है, एक ऐसा बिजनेस जो कि आपको life time passive income generate करके दे सकता है और आप अपने घर में, गली में, कोने में, कहीं पर भी अपने बैठकर यहाँ पर insurance का बिजनेस जनरेट करके इनकम को ग्रो कर सकते हो, इनकम को बढ़ा सकते हो। So friends, thank you so much. अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till the time, be safe, be insured.